अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। एक स्टूडेंट ने कमेंट की थी कि प्रीवियस NEET के पेपर जो है उनको आप शेयर करो हमारे साथ, जो कि NEET के प्रीवियस टू और थ्री इयर्स के पेपर्स जो हैं उनको आप हमारे साथ शेयर करो इन पीडीएफ फॉर्म। तो मैंने सोचा कि अब उनको जो है उन पे वीडियो भी बनाऊँ और जो है ना टेलीग्राम पे भी इंशाल्लाह मैं उनको अपलोड करूँगा, ठीक है। तो मैंने पहले सोचा कि एक वीडियो बना लूँ छोटी सी। तो here are my NEET previous year papers. ये NEET 2021 का पेपर है, ठीक है, नो NEET 2021। तो पहले फिज़िक्स से स्टार्ट स्टार्ट होता है, फिज़िक्स से। It's at section A, question number two, four, five, six. Answers को क्रॉस चेक करना, अगर आपके पास मॉड्यूल भी होगा प्रीवियस ईयर का, NEET का जो प्रीवियस ईयर थर्टी फोर इयर्स का मॉड्यूल अगर, अगर आपके पास होगा तो आप जो है ना ऑप्शंस को क्रॉस चेक कर लेना, क्योंकि मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस भी गलत किए specially in physics. This was page number two. Page number three की तरफ चलते हैं अब। Okay, it's page number three, question number seven, eleven, eight, twelve. आप स्क्रीनशॉट्स भी ले सकते हो आसानी के साथ। This was page number three. Now coming to the page number four. It's page number four. Physics मेरा बहुत वीक था ओवरऑल, और सेक्शन बी की वजह से जो है ना वहाँ पे टाइम नहीं मिला अच्छा खासा, तो फिज़िक्स में बहुत कम सॉल्व किए थे मैंने इस बार क्वेश्चंस। आप देख भी सकते हो कंपेयर करके फिज़िक्स, केमिस्ट्री और बायो का पेपर। फिज़िक्स ने हमेशा मुझे गिराया।
अपने फिजिक्स को वीक मत रखना, ठीक है? अच्छे से फोकस करना, अच्छे से प्रैक्टिस करना डिफरेंट पैटर्न्स के questions. This was your page number 4। चलते हैं पेज नंबर 5 की तरफ। ओके, पेज नंबर 5। आप स्क्रीनशॉट्स भी ले सकते हो आसानी के साथ। This was your page number 5. Coming to page number 6. Okay, it's page number 6. यहाँ से सेक्शन बी भी स्टार्ट होता है, section B. Coming to the page number 7. Okay, page number 7 है ये। लॉजिक गेट्स का क्वेश्चन भी वहाँ पे गलत हो गया, अदरवाइज़ कि मैंने इसको पढ़ा था अच्छे से, लेकिन फिर भी वहाँ पे रश हो गया था। वहाँ पे टाइम की लिमिटेशन की वजह से बहुत सारे क्वेश्चंस फिजिक्स में गलत हो गए। रिविजन्स बहुत सारे करना है, specially in bio and chemistry, so that कि जो वहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस आप सॉल्व करो इन मिनिमम पॉसिबल टाइम, और वो ज़्यादा टाइम जो वहाँ पे बचेगा आपको वो आप न्यूमेरिकल्स में वहाँ पे लगाओ, फिजिक्स और फिजिकल केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल्स में। So revisions are very very important. बहुत सारे रिविजन्स करना है, ठीक है। Don't waste your time unnecessarily. जितना भी हो सके उतना टाइम यूटिलाइज करो अपने बुक्स पे। बायो में बहुत सारे रिविजन्स करना बायोलॉजी में, क्योंकि बायोलॉजी का वो वहाँ जहाँ पे वो वहाँ पे जो टाइम बचता है ना, वो आपको फिजिक्स में यूटिलाइज होगा वहाँ पे आसानी के साथ। Coming to the page number 8। Time के लिमिटेशन की वजह से जो है ना क्वेश्चंस को, बहुत सारे क्वेश्चंस को मैं एड्रेस नहीं कर पाया वहाँ पे।
Okay, coming to the page number 9 and it starts with chemistry. Okay, physics का एक और क्वेश्चन यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर 50। उसके बाद आपका जो है ना केमिस्ट्री का पोर्शन स्टार्ट हो रहा है सेक्शन ए। केमिस्ट्री में अक्सर जो है ना almost, uh, nearly out of 45 में से 41 क्वेश्चंस ठीक किए थे मैंने। 45 क्वेश्चंस मैंने सारे अटेम्प्ट किए थे, 45 क्वेश्चंस, उनमें से 41 क्वेश्चंस ठीक हुए थे। ये हाइड्रोजन में से क्वेश्चन पूछा गया था, ये गलत हो गया वहाँ पे क्योंकि नज़र ही नहीं थी इस पेज पे। बाकी एच टू वहाँ पे एच टू हाइड्रोजन पेरोक्साइड भी अच्छे से पढ़ा था, हॉट एंड सॉफ्ट वाटर को भी अच्छे से पढ़ा था, और इसी तरीके से जो temperature of the blast furnace ये भी गलत हो गया था वहाँ पे। Okay, this was your page number 9. Now coming to the page number 10. Okay, यहाँ पे आप देख सकते हो एटॉमिक स्ट्रक्चर का क्वेश्चन है ये वाला। यहाँ पे थोड़ा वैल्यू के क्लोजनेस की वजह से ये का क्वेश्चन गलत हो गया, अदरवाइज आसान क्वेश्चन था, बस वैल्यूज़ को पुट करना था यहाँ पे। Okay, coming to the page number 11. This is your page number 11. Purely NCERT based paper आ रहा है, especially in chemistry and bio. Basic paper आ रहा है, सारे ऑलमोस्ट NCERT based questions थे सारे। This was your page number 11. Coming to the page number 12. Okay, ये क्वेश्चन भी गलत हो गया था। This was a little bit tricky question, metallurgy में पूछा गया था। जब मैंने वहाँ पे इसको पढ़ा ना हाईली प्योर, तो प्योर जो है ना प्योर वो वहाँ पे सिलिकॉन जर्मेनियम वगैरह अल्ट्रा प्योर मेटल्स के लिए जोन रिफाइनिंग यूज़ होता है। जब आप मेटलर्जी को पढ़ोगे तो अल्ट्रा प्योर मेटल्स के लिए जो है ना जर्मेनियम हो वगैरह, ये सेमीकंडक्टर वगैरह, इनके लिए जोन रिफाइनिंग होती है। लेकिन यहाँ पे कह रहा है ना which is liquid at room temperature, तो इसके लिए मरकरी आता है answer, mercury which is liquid at room temperature, तो इसका आंसर था एक्चुअल में डिस्टिलेशन। ये भी गलत हो गया था।
Okay, this was about the section A of chemistry. Now coming to the section B of chemistry. यहाँ पे जो सेक्शन बी में जो है ना मैं आपके साथ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट शेयर करूँगा, वो ये है कि सेक्शन बी अगर इस बार भी यही पैटर्न रहा सेक्शन ए सेक्शन बी, तो सेक्शन बी में आपने क्या करना है, वहाँ पे टोटल में 15 क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। हर एक पोर्शन में, ज़ूलॉजी में, बॉटनी में, फिजिक्स में और केमिस्ट्री में 15 क्वेश्चंस होते हैं वहाँ पे। तो 15 में से आपने सिर्फ 10 को अटैम्प्ट करना है। आप मतलब आपने जो है ना, आप, आप, आप में से बोलोगे सपोज़ आप 15 अटैम्प्ट करोगे, 12 अटैम्प्ट करोगे या 11 अटैम्प्ट, मतलब आप 10 से ज़्यादा अगर अटैम्प्ट करोगे तो आपके सिर्फ पहले 10 काउंट होंगे, ठीक है। तो आप जो है ना, आप क्या करना, आप सिर्फ सिर्फ वही 10 क्वेश्चंस करना जो आपको अच्छे से आ रहे होंगे, ठीक है, क्योंकि फिर उसके बाद आपको वही काउंट होंगे। अगर मिसाल के तौर पर मान लीजिए सपोज़, let us suppose कि आपने जो है ना पहले 12 या 13 क्वेश्चन सॉल्व किए, ठीक है, आपने वहाँ पे पहले 12 या 13 क्वेश्चन सॉल्व किए। सपोज़ आपने पहले मान लीजिए आपने 13 क्वेश्चंस को सॉल्व किया या 12 क्वेश्चंस को, तो ऐसा नहीं है कि आपको 12 में से जो 10 ठीक होंगे वही काउंट होंगे ना, जो पहले 10 होंगे आपको वहीं पे वो काउंट, वही काउंट होंगे। जो पहले 10 होते हैं वही सिर्फ काउंट होते हैं और बाकी जो 2 या 3 क्वेश्चन जो उसके बाद आपने किए वो ज़ाया होते हैं। लेकिन यहाँ पे देखो इसकी डिसएडवांटेज क्या है, अगर आप 12 क्वेश्चन करते हो, 13 क्वेश्चन करते हो, अगर आपके पहले 10 में से कोई गलत होगा, मान लीजिए आपने जो है सपोज़ पहले द मतलब मान लीजिए these are 10 questions from 1 to 10, ठीक है, 1 टू एक ऊपर से नीचे तक 10 क्वेश्चन, उसके बाद क्या है ग्यारह, ग्यारह, बारह, तेरह, ठीक है। तो मान लीजिए आपने 13 क्वेश्चंस, ओवरऑल 13 क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट किए। अब आपका दिमाग कह रहा है कि अब इन 13 में से जो कोई भी 10 ठीक होंगे वही जो है ना वहाँ पे जो है ना मतलब एक्सेप्ट किए जाएँगे। नहीं, ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। आपको जो है पहले 10 में से देखा जाएगा कि कितने क्वेश्चंस आपने ठीक किए हैं, ठीक है। चाहे आप 13 करो, 12 करो, 11 करो, आपको हमेशा पहले 10 में से काउंट किया जाएगा आपने कितने क्वेश्चंस ठीक किए, ठीक है। इवन दो कि आपने जो है अगर आपने पहले 10 में से सिर्फ 8 क्वेश्चंस को ठीक किया तो आपको 8 क्वेश्चंस वहाँ पे एक्सेप्ट किए जाएँगे और 2 क्वेश्चंस आपके इनकरेक्ट होंगे, ठीक है। सो बी केयरफुल कि बस आप सिर्फ उन्हीं 10 क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करना जो आपको अच्छे से आ रहे हो, ठीक है, जो बिल्कुल आपको अच्छा। अगर आप सपोज मान लीजिए पहले 8 क्वेश्चंस करते हो ठीक, उसके बाद अगर आप सपोज क्वेश्चन नंबर 12 या क्वेश्चन नंबर 13 करते हो ठीक, तो आपको पहले वो 8 भी काउंट होंगे और जो आपने यहाँ पे 2 किए, ठीक है, सो सिर्फ वही 10 क्वेश्चंस, मतलब जब आप 10 क्वेश्चंस करते हो तो सिर्फ वही 10 काउंट होंगे, ठीक है। लेकिन जब आप 10 से ज़्यादा करते हो तो पहले 10 में से काउंट किए जाएँगे। तो be so be careful about this thing कि आपने नंबर ऑफ क्वेश्चंस बस 10 ही अटैम्प्ट करने हैं, नॉट मोर देन दैट. और कोशिश करना कि जो 10 डिफरेंट क्वेश्चंस आप सॉल्व करो, अगर वो डिफरेंट भी हो, क्वेश्चन नंबर 15 हो, क्वेश्चन नंबर 13 हो, जो कोई भी 10 हो, मतलब अगर 10 ही होंगे तो सारे काउंट होंगे, लेकिन अगर आपने 10 से ज़्यादा किए तो पहले 10 काउंट होते हैं, ठीक है। और अगर पहले 10 में से कोई गलत भी हुआ ना, वही आपको काउंट किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि 10 के बाद कोई करेक्ट होगा वो काउंट होगा, नहीं, ऐसी बात नहीं है। तो इसको बिल्कुल जहन में रखना। This was about the section B. Okay.
मैंने भी देखो, अगर मैं केमिस्ट्री की बात करूँ, मैंने सेक्शन बी में अराउंड थर्टीन क्वेश्चंस किए, ठीक है। मैंने अटेम्प्ट पेपर पे कितने क्वेश्चंस किए? अराउंड थर्टीन क्वेश्चंस के, ट्वेल्व क्वेश्चंस, लेकिन मैंने वहाँ पे ओ एम आर पे सिर्फ दस क्वेश्चंस को फिल किया, ठीक है, सिर्फ टेन क्वेश्चंस को फिल किया। Okay, coming to the another page, it's page number fourteen. Section B में से मैंने केमिस्ट्री में जो है अराउंड थर्टीन के ट्वेल्व के थर्टीन क्वेश्चंस किए थे, लेकिन मैंने जो है ना वहाँ पे सिर्फ टेन को फिल किया वहाँ पे, ठीक है। मैंने ऐसा नहीं किया कि थर्टीन को मैंने फिल किया और फिर जितने दो थर्टीन में से ठीक होंगे वो काउंट होंगे, नहीं, ऐसी बात नहीं है। बस थर्टीन में से जो है मतलब फिफ्टीन में से दस को ठीक करना है और उन्हीं दस को आपने वहाँ पे अटैम्प्ट करना है, ठीक है। अच्छा, okay, coming to the another page, that's page number fifteen. Intermediates को भी याद रखा करो, ठीक है। और यही से आपका बायोलॉजी पोर्शन स्टार्ट होता है, ठीक है। मैं बायो में थोड़ा रश करूँगा यहाँ पे, ठीक है, बायो में मैं रश करूँगा। It's section A botany. इसने जूलॉजी के क्वेश्चंस भी यहाँ पे बना दिए थे, इसको पता नहीं कि बॉटनी में कौन से क्वेश्चंस डालने हैं और जूलॉजी में कौन से questions. Okay, coming to the page number sixteen. Bio में मैंने अराउंड नाइन्टी क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए थे, तो I think eighty four questions were correct, eighty four questions शायद करेक्ट हुए थे, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चंस ट्रिकी भी थे जो कि गलत हो गए। ये वाला क्वेश्चन गलत हो गया था, question number hundred fifteen, this one. इसको आंसर था असल में जीन थेरेपी, लेकिन थोड़ा बहुत जीन एम्प्लीकेशन की वजह से मुझे लगा इट्स मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे, मैंने पहले जो है ना वहाँ पे जीन थेरेपी को मतलब जीन थेरेपी को मार्क किया था और यहाँ पे मैंने इसको क्वेश्चन मार्क इसलिए किया है कि मुझे इसमें डाउट था, ठीक है। तो मैंने वहाँ पे पहले इसको जीन थेरेपी लिखा था, देन आफ्टर दैट मैंने मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस लिखा। Okay, coming to the another page, page number seventeen. Okay, Jin questions का मैंने क्वेश्चन मार्क किया है ना, मतलब यहाँ पे वहाँ पे किया था या घर पे आके करता था या वहाँ पे भी किया था मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस को, तो इन क्वेश्चन में मुझे थोड़ा बहुत हंड्रेड परसेंट श्योरिटी श्योरिटी नहीं होती थी, तो उनमें थोड़ा बहुत डाउट होता था मुझे, ठीक है, लेकिन फिर भी मैं उनको करता था। अच्छा, coming to the another page, that's page number eighteen. Okay, you can take a screenshot.
यहाँ पे देखो इकोलॉजी का क्वेश्चन आया था, amount of nutrients such as carbon, nitrogen, ठीक है, इसको हम कहते हैं स्टैंडिंग स्टेट। लेकिन वहाँ पे मुझे बिल्कुल कन्फ्यूजन हो गया वेदर इट्स स्टैंडिंग क्रॉप और स्टैंडिंग स्टेट में, लेकिन मैंने वहाँ पे स्टैंडिंग क्रॉप को टिक किया तो उस वजह से गलत हो गया। तो बिल्कुल एनसीईआरटी की हर एक डेफिनेशन को अच्छे से याद रखना कि कहाँ पे कौन सी टर्म यूज़ होती है, ठीक है। Okay, page number 19, page number 19, okay, page number 20, ये क्वेश्चन भी गलत हो गया था यहाँ पे, ठीक है। क्रॉनिक ऑटोइम्यून डिसऑर्डर, असल में इसमें रश हो गया था वहाँ पे इस क्वेश्चन में, इसमें असल में है मायस्थीनिया ग्रेविस, लेकिन मैंने वहाँ पे मस्कुलर डिस्ट्रॉफी को लिखा था वहाँ पे। ये आया था एनिमल किंगडम में, तो common names are also important, ठीक है। आज का लेक्चर जो हमने वहाँ पे पढ़ा था, ये वहाँ पे देखा था हमने, common names are also important, ठीक है। सो मैचिंग टाइप में आता है कॉमन नेम्स भी। Okay, coming to the another page, page number 21, page number 21, okay, okay, coming to the another page, page number 22, 22, page number 22। Living world में पूछा गया this question, which in the following belongs to family Muscidae, ठीक है, म्यूसिडिई। हाउस फ्लाई का नाम है मस्का डोमेस्टिका, इसीलिए जो है ना it belongs to family Muscidae, ठीक है। अच्छा, ये क्वेश्चन भी गलत हो गया था वहाँ पे, क्रॉस करना था वहाँ पे, ये भी गलत हो गया था वहाँ पे। Okay, coming to the another page, it's page number 23, page number 23। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो एंड आई विल ट्राई कि इनको स्नैपशॉट्स की फिर मैं पीडीएफ बनाऊंगा इंशाल्लाह, और टेलीग्राम पे भी अपलोड करूँगा उस पर।
So this was your page number 23. Coming to the another page, that's 24. Assertion reason भी पूछा था उसने, किसमें? इसमें सेक्शन बी में उस कमीने ने। ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं था एसर्शन रीजनिंग वाला, आसान था यार। बहुत मेहनत करना, ठीक है, बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, ठीक है। बहुत ज़्यादा रिविजन्स, बहुत ज़्यादा एग्जर्ट करना है ऑल द थ्री सब्जेक्ट्स। बस पाँच छः महीने की स्ट्रगल है, फिर हमारा मज़ा ही मज़ा है इंशाल्लाह। Okay, this was your page number 24, and now coming to the last page of NEET 2021 paper. It's 25, page number 25. इसको हमने लास्ट टाइम पढ़ा था, इस क्वेश्चन को जब हमने टिश्यूज़ पढ़े थे वहाँ पे हमने देखा था communication junction and with neighbouring cells tag three junctions, ठीक है। लीकेज में कौन मदद करता है, स्टॉप्स लीकेज, और कम्युनिकेशन में मदद कौन करता है, इसको आपने अच्छे से देखना होगा वहाँ पे। सारे क्वेश्चंस ऑलमोस्ट एनसीईआरटी बेस्ड ही थे। This was your NEET 2021 paper. अब मैं आपके साथ NEET 2020 का पेपर शेयर करूँगा, लेकिन उसमें जो है मैं रश करूँगा, ठीक है, उसमें मैं रश करूँगा। ये NEET 2020 का पेपर है, ठीक है, NEET 2020। इसमें जो पहले फिज़िक्स का दिया गया है, फिज़िक्स का ही, it's page number 2। Coming to page number 3, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस गलत भी होंगे। यहाँ पे मैं किसी क्वेश्चन के बारे में कुछ नहीं बोलूँगा, जो क्वेश्चन जो ऑप्शंस गलत होंगे उनको आप खुद करेक्ट कर लेना फिर। Coming to the another page, that's page number 4. Page number 5.
चैप्टर्स का नाम भी मैंने ऑलमोस्ट मेंशन किया है कि किस चैप्टर में क्वेश्चन पूछा गया था इस वाले पेपर में। ओके, फिजिक्स का पेपर था, ये क्वेश्चन गलत हो गया रश में। जब NEET 2020 का क्वेश्चन मैंने पहले पढ़ा ये वाला बायोलॉजी में, तो ये रश में गलत हो गया। इसका आंसर है रीट रूट प्रेशर एक्चुअल में, ठीक है। तो रश नहीं करना चाहिए किसी भी क्वेश्चन में भी। ओके, ये बायोलॉजी का पेपर अब स्टार्ट हो रहा है। बेसिक पेपर ऑलमोस्ट आपका N C E R T based paper होता है, ठीक है। सो घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। Almost more than 85 question are N C E R T based. तो एन सी ई आर टी को अच्छे से रिवाइज़ करना और डिफरेंट पैटर्न के क्वेश्चन भी खुद डिज़ाइन करना, ठीक है। बार बार एन सी ई आर टी को रिवाइज़ करना, बार बार। लाइट की कमी आ रही है, एक सेकेंड। ओके, पेज नंबर 9, सारे एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस ऑलमोस्ट सारे। ये क्वेश्चन भी जो है ना रश में मैंने यहाँ पे पढ़ा था, मुझे लगा कि it says that, मुझे लगा कि इंडिया में कह रहा है, ठीक है, इंडिया में, लेकिन it was globe, global, global diversity ज़्यादा किन की अमेजन फॉरेस्ट, लेकिन ये क्वेश्चन भी रश में गलत हो गया था उस साल। ओके, ये क्वेश्चन भी गलत, इसमें लैक ऑफ रिविजन्स थे इस वाले, मतलब इस टॉपिक में जो है ना, वहाँ पे ट्रीटमेंट माइक्रोब्स इन वेलफेयर में, इसमें कम रिविजन्स किए थे मैंने, इसलिए गलत हो गया। सो आप रिविजन्स बहुत ज़्यादा करना। ओके, पेज नंबर 11, फोटो रेस्पिरेशन का क्वेश्चन आया था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था इस time. Okay, coming to the another page, it's page number 12. कुछ क्वेश्चंस ट्रिकी होते हैं इसमें, ठीक है, like this question was tricky, this one, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था बहुत ज़्यादा। फोटोसिंथेसिस में आया था, वहाँ पे डायग्राम दी गई है, वहीं पे इस ये दिया गया था ये क्वेश्चन डायग्राम पे। ओके, इट्स पेज 13। ये क्वेश्चन भी गलत हो गया था वहाँ पे, ठीक है। ये क्वेश्चन इसमें लैक ऑफ रिविजन्स थे इस वाले, इस वाले टॉपिक में, तो revisions are very very important, ठीक है। NEET 2020 में जो है ना मेरा स्कोर था 517, 517, तो उस बार जो है ना जो हमारी कैटेगरी थी ओएससी, उसकी, उसकी कट ऑफ जो है ना 523 गई थी, ठीक है। मेरा स्कोर था 517 और कैटेगरी की कट ऑफ गई थी 523 एमबीबीएस के लिए, ठीक है, जीएमसी के लिए, लोकल जीएमसी जो यहाँ पे है। तो उस बार मेरा जो है ना 517 थे उस साल NEET 2020 में। सो you can see कि सिर्फ एक क्वेश्चन का फ़र्क है। तो रिविजन्स जो है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, revisions are very very important because जो भी क्वेश्चन गलत हो गए it were they were due because of lack of revisions, specially in bio and, um, chemistry. Okay, ये वाला क्वेश्चन अगर आप देखोगे ना यहाँ पे पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस, ठीक है, this question, इसको मैंने बहुत बार जो है ना मतलब बायोटेक जो है ना मतलब वो मुझे ज़बान याद है, लेकिन यहाँ पे दो ऑप्शंस मैच हो रहे थे, ठीक है, ठीक है, this one G A T T C और यहाँ पे भी जी ए टी टी सी, तो लेकिन मैंने रश में ये किया था, लेकिन इसमें है five dash G A T T C, पहले मैंने यहाँ पे दिस वाज रॉन्ग, ठीक है, लेकिन उसको उसके बाद जब मैंने अच्छे से देखा तो मुझे यहाँ पे लगा नहीं यार ये इस, इसमें ये वाला आएगा जी ए टी टी सी, लेकिन ओरिएंटेशन थी गलत, ठीक है, ओरिएंटेशन क्या थी फाइव डैश थ्री डैश, इसमें ये ऑप्शन आ रहा था, सो ये भी गलत हो गया वहाँ पे बदकिस्मती से। सो ऑप्शंस को अच्छे से पढ़ना, कभी ऑप्शंस बहुत क्लोज होते हैं, ठीक है, बहुत क्लोज।
Okay, coming to the another page, that's page number 15। This question, ये जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का क्वेश्चन, मिनरल न्यूट्रिशन का क्वेश्चन है, वहाँ पे जो नाइट्रोजन फिक्सेशन जो है ना, नाइट्रोजन फिक्सेशन का जो मेन प्रोडक्ट होता है दैट इज़ योर अमोनिया, यानी first stable product of nitrogen fixation that is the ammonia. लेकिन वहाँ पे जो इक्वेशन दी गई है पेज नंबर इस साइड पे, तो वहाँ पे हाइड्रोजन भी बनता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैंने लिखा था अमोनिया अलोन, लेकिन इसका आंसर था what, ammonia and hydrogen, correct answer, ठीक है। सो अच्छे से देखना कि हर एक प्रोडक्ट देखो, माइनर भी देखना इसमें क्या बन रहा है। अच्छा, ये क्वेश्चन लिटिल बिट ट्रिकी था रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट्स में, ये गलत, गलत हो गया था वहाँ पे, दिस वन। ओके, ये क्वेश्चन भी गलत हो गया था, इसमें आ रहा था amino acetylation of T R N A, ठीक है, amino acetylation of T R N A इसका आंसर है असल में। अब यहीं से केमिस्ट्री स्टार्ट होता है, ठीक है, केमिस्ट्री यहीं से स्टार्ट होता है। ओके, इसमें भी केमिस्ट्री में बहुत सारे क्वेश्चंस गलत हो गए थे due to lack of revisions, ठीक है। ये क्वेश्चन कितना आसान था, ये भी गलत हो गया। ये भी गलत हो गया ये वाला। सोप्स का क्वेश्चन भी गलत हो गया, मैंने सोप्स नहीं पढ़े थे उस साल, बस मैंने ड्रग्स को ही पढ़ा था, एंटीबायोटिक्स को, एंटी वगैरह, वो एंटी एसिड है वहाँ पे, एंटी हिस्टामाइन है, एंटी माइक्रोबायल वगैरह, एंटीपायरेटिक, एंटी फर्टिलिटी ड्रग्स, मैंने सिर्फ उसी टॉपिक पढ़ा था, लेकिन सोप्स को नहीं पढ़ा था, ठीक है, इसलिए यहाँ पे गलत हो गया वहाँ पे सोप्स का क्वेश्चन। पीरियोडिक टेबल अच्छे से याद नहीं किया था वहाँ पे, पीरियोडिक टेबल यानी वो एफ ब्लॉक एलिमेंट्स अच्छे से याद नहीं किए थे, तो उसी वजह से ये क्वेश्चन गलत हो गया वहाँ पे। ओके, मेथड्स ऑफ प्यूरिफिकेशन वगैरह भी नहीं पढ़े थे, वो सेपरेशन वगैरह techniques and all that, paper chromatography, उस क्वेश्चन को सीधे ही लीव किया था मैंने वहाँ पे। सी एफ टी का क्वेश्चन भी गलत हो गया था, इसका ऑर्डर जो है ना वहाँ पे जो है ना थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो गया था, ये भी गलत हो गया था, ठीक है। सो अच्छे से याद रखना, अच्छे से, मतलब in short I can say that कि मतलब मैंने पढ़ा तो माशाल्लाह सब कुछ था, ठीक है, लेकिन लैक ऑफ रिविजन्स बहुत सारे थे, ठीक है, बहुत सारे टॉपिक्स में रिविजन्स कम हो चुके थे। So be careful about these things, because अगर आप देखोगे कि बहुत सारे आसान आसान क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं, ठीक है, आसान क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं due to lack of revisions. बाकी प्रैक्टिस वगैरह प्रिपरेशन तो ठीक थी, लेकिन revisions are very very important than preparation.
ओके, इन दोनों पेज से ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चंस ठीक हो गए थे, इन दोनों पेज से। Okay, you can see here page number 21, ठीक है, लास्ट पेज है इस पेपर का। अब मैं 2019 का पे-, पेपर आपके साथ शेयर करूँगा, ठीक है। उसके बाद बस इतना ही आज। ये है 2019 का पेपर, ठीक है, 2019 का पेपर। इसमें मेरा स्कोर था थर्ड अटेम्प्ट में 471, सेकंड फोर्थ अटेम्प्ट में 517 और इस बार जो है 561 आ रहे हैं। तो ये कट हो चुका है यहाँ पे, यू कैन सी हियर, इस तरह से देख सकते हो यहाँ पे। ओके, इसमें भी जो है ना इस साल मैंने बहुत कम पढ़ा था, बहुत कम रिविजन्स किए थे सारे, मतलब जो आसान क्वेश्चंस थे specially in the chemistry and bio, वो बहुत सारे गलत हो गए थे, ठीक है, बहुत सारे आसान क्वेश्चंस गलत हो गए थे इस बार भी। देखो ये क्वेश्चन कितना आसान है, non essential essential amino acid कितना, डिस्प्रपोर्शनेट रिएक्शन कितनी आसान है, ये भी गलत हो गया था वहाँ पे। यहाँ पे वाटर है, ठीक है, एच ओ एच, शायद यहाँ पे ये वाटर है, H O H. Okay, it's page number 3। You can see 2019 का पेपर है, ठीक है, NEET 2019 का पेपर, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन था, ठीक है, दिया गया है आपके एनसीईआरटी एक्सरसाइज में इन पीरियोडिक क्लासिफिकेशन दिस क्वेश्चन, आप देख सकते हो। ओके, ये कितने देखो यहाँ पे अगर आप देख सकते हो this question from chemistry in everyday life, ये भी गलत हो गया था, ठीक है, कितना आसान क्वेश्चन था लेकिन लैक ऑफ रिवीजन की वजह से गलत हो गया था। सो कंक्लूजन आप ये आ रहा है इन papers को सामने रखते हुए कि revisions are very very important, ठीक है। इवन दो कि पढ़ा सब नहीं होता है, ठीक है, लेकिन रिविजन्स की कमी होती है। इन द एंड हम बहुत सारी चीज़ों को जो है ना मतलब रिविजन्स को कम करते हैं, इग्नोर करते हैं, क्योंकि स्ट्रेस होता है एग्जामिनेशन का, उसकी वजह से जो है ना हम ठीक से नहीं पढ़ पाते हैं। So be careful about these things, revisions are very very important.
हर दिन जो है ना after every five days revision किया करो और डेली बेसिस पे भी रिवाइज़ किया करो। अगर आपके पास आठ दस घंटे आप पढ़ रहे हो तो आठ घंटे आप प्रिपेयर किया करो, दो घंटे रिवाइज़ किया करो डेली बेसिस पे, और हफ़्ते में जो है ना एक दिन आप कंप्लीट रिविजन के लिए रखा करो आसानी के साथ। ये क्वेश्चन भी गलत हो गया था एनवायरनमेंटल केमिस्ट्री का, ठीक है। Which the following is not a green house gas, इसमें आ रहा है हमारे पास कौन सा आ रहा है इसमें, सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, कि ओजोन नहीं, इसमें इसमें आ रहा है मीथेन, ठीक है, मीथेन नहीं, methane is a green house gas, आपका ओजोन भी है, आपका नाइट्रस ऑक्साइड भी है, कार्बन डाइऑक्साइड, लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड जो है ना it is not your green house gas, ठीक है, ये भी गलत हो गया था। सॉलिड स्टेट का क्वेश्चन वहाँ पे मैंने जो है ना इसको सॉल्व किया था, लेकिन मैंने ऑप्शन गलत भरा। मेटलर्जी का क्वेश्चन है मेलाचाइट और कौन सा, ये भी गलत हो गया था वहाँ पे। तो ईजी क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, ठीक है, due to lack of revisions, due to lack of revisions. तो रिविजन्स बहुत सारे इंपॉर्टेंट है, मैं हमेशा मेंशन करूँगा, revisions are very very important for you people. Okay, इस साल हमारे स्टेट की कट ऑफ हो गई थी अराउंड फाइव थर्टी टू, ठीक है, मेरे मतलब मेरे आए थे फोर सेवेंटी वन। केमिस्ट्री में भी बहुत सारे क्वेश्चंस, इजी क्वेश्चंस गलत हो गए, और बायो में भी बहुत सारे easy questions due to lack of revisions, due to lack of revisions, क्या बोलूँ मैं आपको। यहाँ पर आप देख सकते हो बायोलॉजी स्टार्ट हो रही है। एनाटॉमी का क्वेश्चन इजी क्वेश्चन गलत हो गया था, काइनेटिक्स का क्वेश्चन भी यहाँ पे गलत हो गया था, आसान क्वेश्चंस थे। ये देखो ब्रेन कैपेसिटी का क्वेश्चन भी गलत हो गया था एवोल्यूशन में, कितना आसान क्वेश्चन था ये। ये जार्जीन आजीन ये भी पढ़ा था अल्लाह की कसम, लेकिन ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया कमीना। Okay, coming to the another page, बहुत सारे क्वेश्चंस बायो में भी गलत हो गए थे उस बार, उस बार। मस्क्यूलर, यहाँ पे देखो मस्क्यूलर डिस्ट्रॉफी is inherited, इसमें आसा, इसमें जो है ना, इसमें था what muscular, यानी which in following muscular dystrophy is inherited, इसमें है मस्कुलर मतलब which in following muscular disorder is inherited, इसमें आंसर आ रहा है मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, ठीक है, लेकिन मैंने वहाँ पे लिखा था बॉटुलिज्म शायद, ठीक है। You can see कि कितने क्वेश्चंस, प्लेसेंटेशन का क्वेश्चन गलत हो गया था, बायोमोलिक्यूल्स का क्वेश्चन गलत हो गया था, क्या बोलूँ मैं आपको, इंसान हर्ट ही होता है यहाँ पे। कोई बात नहीं, फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह आप ऐसी गलती मत करना, बस रिविजन्स पे ज़्यादा फोकस करो, ठीक है। आसान क्वेश्चन, ये देखो कितने आसान क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं यहाँ पे। मेहनत तो की थी लेकिन किस्मत ने साथ नहीं दिया वहाँ पे, ठीक है। ओके, ये देखो कनकनावैलिन ने बायोमोलिक्यूल्स का क्वेश्चन गलत हो गया था, कनकन कनकनावैलिन is a lectin. इसी तरीके से हार्डी वेनबर्ग प्रिंसिपल पे क्वेश्चन आया था, ये भी गलत हो गया था। और इसी तरीके से जो है ना वो बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो है ना वहाँ पे वो अल्कलाइन पीएच में काम करता है, उसका वो वहाँ पे गट में अल्कलाइन पीएच की वजह से वो एक्टिव होता है। मैंने लिखा था ड्यू टू एसिडिक पीएच, इसमें है अल्कलाइन पीएच अराउंड, ठीक है, ये भी गलत हो गया था वहाँ पे, क्या बोलूँ।
ओके, एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग्स, इसको तो शायद किया ही नहीं थी मैंने वहाँ, किया ही नहीं था मैंने वहाँ पे। ओके, असल में उस साल जो है ना मैंने बहुत सारे चैप्टर्स मतलब एन सी ई आर टी से नहीं पढ़े थे। लाइक एवोल्यूशन का चैप्टर था उसको भी मैंने अच्छे से नहीं पढ़ा था, मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स का चैप्टर था उसको भी ठीक से नहीं पढ़ा था। लेकिन जो क्वेश्चंस गलत हो गए बाकी N C E R T based उनको लैक ऑफ रिविजन्स की वजह से गलत हो गए थे। Okay, extrusion of second polar body, ठीक है, ये क्वेश्चन कितना भी इस बार भी आया था, NEET 2021 में आया था डायरेक्टली, साइट ऑफ परसेप्शन, ठीक है, इसमें है लीव्स, लेकिन उस बार भी मैंने गलत किया था उसको। बायोमोलिक्यूल्स का क्वेश्चन भी गलत हो गया था वहाँ पे, this one enzymes के बारे में। अल्लाह अकबर। ओके, बिल्कुल N C E R T based questions आ रहे हैं, more than 85 questions you can easily solve based on your NCERT knowledge, based on the information provided in your NCERT. So NCERT is very very important for you people. यही से जो है ना अभी बायोलॉजी चल रहा है इसमें, ठीक है। अब इसके बाद फिज़िक्स स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, फिज़िक्स यही से फिज़िक्स भी स्टार्ट हो रहा है इसमें। इस बार NEET 2019 में जो है बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने बायो से और केमिस्ट्री से गलत किए थे, बहुत सारे क्वेश्चंस। फिज़िक्स में अराउंड 20 टू 22 क्वेश्चंस ठीक थे, उतना ही आता था, उससे ज़्यादा तो नहीं आता था फिज़िक्स में मुझे।
ओके। ओके, यहाँ पे चिपक गया इस पे, यहाँ पे साइड में, ठीक है। इसको आप अच्छे से देख लेना वहाँ पे फिर भी। इसके साथ चिपक गया है, इसको आप आसानी के साथ देख लेना यहाँ पे। इस क्वेश्चन में थोड़ी दिक्कत होगी क्योंकि आधा इसके इसके साथ चिपक गया है नीचे यहाँ से। इसको यहाँ पे कट हो गया यहाँ पे, ठीक है। This portion has been removed. तो यहाँ से ये हो गया NEET 2019 का पेपर। मेरे पास 18 का भी है और 17 का भी है। तो अभी इस टाइम जो है नमाज़ के लिए लेट हो रहा है, लेकिन फिर भी आपको दिखाऊंगा 18 और 19 का पेपर, 18 और 17 का पेपर ऐसे ही दिखाऊंगा बाहर से ही। यह है NEET 2017 का पेपर, ठीक है। NEET 2017 का पेपर सेवन्थ मई को था, सेवन्थ मई 2017, ठीक है। तो इसको आप अंदर से भी देख सकते हो यहाँ से, कैन सी ओवर here, बिल्कुल चिट्टा मिलेगा क्योंकि मैंने कुछ नहीं किया था वहाँ पे। पहले अटैम्प्ट में मेरे पास जो है ना 232 आए थे, 232, ठीक है। थोड़ा बहुत केमिस्ट्री में कुछ किया था, फिज़िक्स में तो कुछ खास ही नहीं, फिज़िक्स तो खाली थी, बस 5-8 क्वेश्चंस किए थे। Can see 2017 का पेपर है ये, 2017 का।
अब अठारह का भी रखूँगा आपके सामने जल्दी जल्दी। इसमें एक जो फ्रंट पेज जो है ना वो नहीं है, ठीक है, front page is not here, cut कहीं पे गुम हो गया है, ठीक है। ये फिजिक्स का पेपर है, this one is physics. Biology का पेपर स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे। बायोलॉजी में तो कुछ क्वेश्चंस किए थे लेकिन कुछ नहीं। केमिस्ट्री का पेपर, ये this one is chemistry paper, ठीक है। केमिस्ट्री में इस साल जो है 2000 यानी 2018 में 387 मेरा स्कोर था, ठीक है, 387 बस हो गया। ये फ्रंट पेज इसका है यहाँ पे, ठीक है, फ्रंट पेज ऑफ दिस। तो कंक्लूजन क्या है यहाँ पे papers का दिखाने का कंक्लूजन ये है कि बस ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करना, टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। इंशाल्लाह आपको इतने अटैम्प्ट्स देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी if you are doing your best and if you are in right track. मतलब मेरे पास तो उतनी गाइडेंस थी ही नहीं, जब 2017 में अपेयर हुआ तो एन सी ई आर टी भी नहीं थी। उसके बाद जब दूसरा अटैम्प्ट था यानी 18 में, फिर मैंने एन सी ई आर टी लाई, ठीक है। ना तो ग्रेड इलेवंथ में एन सी ई आर टी थी, ना ग्रेड ट्वेल्थ में, और ना ही फ्रेशर्स में। और फिजिक्स ने हमेशा मुझे डीमोटिवेट किया, फिजिक्स ने हमेशा, हमेशा मुझे डिप्रेस्ड किया। फिजिक्स की वजह से जो है पहले तीन अटैम्प्ट्स में ड्रॉप हो गया था, ठीक है, because physics की ए बी सी डी भी नहीं पता थी, कुछ भी नहीं पता था, कोई नोटबुक भी नहीं मेंटेन की थी। बस डायरेक्टली मैंने फिजिक्स क्वेश्चंस के क्वेश्चंस के ज़रिए लर्न किया, क्वेश्चंस का डायरेक्टली सोल्यूशन देखता था, डिफरेंट पैटर्न्स को उनको याद रखता था। इसी वजह से जो है ना 20 से 25 क्वेश्चंस अब सॉल्व हो रहे हैं फिजिक्स में, ठीक है। लेकिन केमिस्ट्री को भी फिर खुद करना पड़ा, ऑर्गेनिक रिएक्शन को भी खुद करना पड़ा। और बायो में जब N C E R T eleventh twelfth में कोई नोटबुक भी नहीं पड़ी थी, तो इसलिए जो है ना इतना टाइम लगा, इतना एक्सटेंड होगा ये पीरियड सिलेक्शन का। तो एन सी ई आर टी के हर एक चैप्टर को खुद पढ़ना पड़ा, कोई नोटबुक मैंने नहीं पढ़ी, किसी नोटबुक को मैंने नहीं देखा, ठीक है। हाँ, रिप्रोडक्शन में पढ़ा था ग्रेड ट्वेल्थ में, लेकिन फिर उसको इग्नोर किया, उसको छोड़ा, क्योंकि एन सी ई आर टी से बाहर बहुत ज़्यादा डाटा था। तो right guidance was not there, ठीक है। तो आपसे मैं मतलब रिक्वेस्ट किया, मैं आपसे एज ए ब्रदर मतलब आपको बोल रहा हूँ कि एन सी ई आर टी पे ज़्यादा फोकस करो, बहुत सारे रिविजन्स करो, ठीक है, और न्यूमेरिकल्स करो, डिफरेंट पैटर्न्स के practice in physics and chemistry, physical chemistry और इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक में N C E R T based question solve करना, और बायो में भी सिर्फ N C E R T based आपके बहुत सारे क्वेश्चंस एन सी ई आर टी से आएंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो था नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। हाँ, ये हमें भूल गया, एक बात मैं भूल गया, NEET 2017 में जो मेरा स्कोर था, NEET 2017 में पहला अटैम्प्ट it was 232, ठीक है, और जो दूसरा अटैम्प्ट था 18 में it was 387। उसके बाद जब थर्ड अटैम्प्ट था 2019 में 471 था मेरा स्कोर, उसके बाद 2020 में 517, और उसके बाद जो है ना इस बार 561 आ रहा है मेरा स्कोर, ठीक है। तो मेरे पास ओ एस सी कैटेगरी है ना, ओ एस सी कैटेगरी, इसकी कट ऑफ जाती है 520 अराउंड, ठीक है, 520। So I am safe in this category इस बार, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक, नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।